और मैं तो देख रहा हूँ कि पिछले दिनों मुझे जितनी पॉलिटिकल पार्टियाँ मिली हैं, कोई प्रखरता से और कोई दबी जबान में, हर कोई कहता है कि साहब ये बार बार चुनाव के चक्कर से देश को बाहर निकालिए, क्यों न लोकसभा और विधानसभा के चुनाव साथ साथ हो, उसी समय क्यों न स्थानीय स्वराज के चुनाव हो, हफ्ते दस दिन के अंदर चुनाव का सारा काम पूरा हो जाए और पाँच साल देश चलता रहे, तो कुछ गति आएगी, निर्णय आएँगे, ब्यूरोक्रेसी भी काम करेगी। ये सुझाव सब दूर से आ रहा है, लेकिन ये काम कोई एक दल नहीं कर सकता, सभी दलों को मिलकर के करना पड़ेगा। ये काम सरकार नहीं कर सकती। इलेक्शन कमीशन के नेतृत्व में सभी राजनीतिक दल जब सोचेंगे तब होगा। मेरे विचार कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन उससे मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ, क्योंकि ये विषय लोकतांत्रिक पद्धति से ही होगा। लेकिन मैं आशा जरूर करूँगा कभी न कभी इसकी व्यापक चर्चा हो, बहस हो, क्या अच्छा क्या बुरा, इसमें से अच्छा है तो क्या लेना, बुरा है तो क्या निकालना, ये व्यापक चर्चा का समय आ गया है। जहाँ तक चुनाव का सवाल है, चुनाव तो आते रहते हैं। आने वाले दिनों में पाँच राज्यों के चुनाव होने वाले हैं। उत्तर प्रदेश उसमें एक राज्य है। जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, वो विकास के मुद्दे पर ही चुनाव लड़ती है, विकास के मुद्दे पर ही लड़ेगी।